हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं differential equation के बारे में। differential equations जो होती है, उन differential equation का जो सॉल्यूशन कैसे होता है और वो एक स्पेशल टाइप के differential equation का सॉल्यूशन आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। वो जो इक्वेशंस है वो इस टाइप की इक्वेशन है कि solution of equation of first order but not first degree. First order की है, it means d y by d x तो है उसमें, बट उसकी जो डिग्री है वो वन नहीं है। उसकी डिग्री क्या है? एन डिग्री है, जहां पे n not is equal to one है। फर्स्ट ऑर्डर की है, यानी कि उसका डिफरेंशिएट जो हो रहा है वो वन है, वन टाइम्स उसका डिफरेंशिएट हो रहा है, बट उसकी जो डिग्री है, उसकी जो पावर है, हाईएस्ट जो पावर है वो वन नहीं है। इस टाइप की इक्वेशंस को हम यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। तो इसका हमारा जो प्रीवियस वीडियो है वो भी आप देख सकते हैं, जिसमें हमने बात किया है सॉल्वेबल फॉर पी। इसके बेसिकली तीन मेथड होते हैं, सॉरी फोर मेथड होते हैं। एक में सॉल्वेबल फॉर पी होता है, एक में y होता है, एक में x होता है, और एक हम आगे बात करेंगे जो एक अलग मेथड के रूप में होता है। तो इन सब के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। तो उसमें आज हमारा सेकंड जो इसका मेथड है वो है सॉल्वेबल फॉर y। अब ये मेथड बहुत इजी होता है। इजी क्यों है? क्योंकि इसमें आपको एक इक्वेशन की शेप मिलती है कि यहाँ पे इक्वेशन में आपको y गिवन होगा, कोई y का कोई फंक्शन होगा। जैसे मैं बात करता हूं, यहाँ पे मैं लिखता हूं शेप ऑफ इक्वेशन। तो शेप ऑफ इक्वेशन किस टाइप की मिलेगी आपको? शेप ऑफ इक्वेशन में आपको मिलेगा y is equal to function of x p। अब ये p क्या है वो बता देता हूं। P है dy by d x। हम यहाँ पे स्मॉल p को dy by d x से डिनोट करते हैं कि जो dy by d x इसको हमने स्मॉल p यहाँ पे लेट किया है इस मेथड में, इस पूरे सिस्टम में हम यहाँ पे ऐसा लेट करते हैं। अब आपको क्या करना है कि इसका आपको x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है। तो यहां से क्या करेंगे, on differentiating with respect to x। अब आपको इसका x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है। मैं वर्किंग रूल भी बता रहा हूं साथ में कैसे इसको सॉल्व करना है। तो हम जब इसको x के फॉर्म में डिफरेंशिएट करते हैं तो हमारे पास में आएगा dy by d x and इस जो f डैश होगा ना, जो हम इसका जिसका हम इसमें डिफरेंशिएट कर रहे हैं, उसको मैं f1 लेट कर लेता हूं। चलो मैं इसको f1 लेट कर लेता हूं, इसको मैं f2 लेट कर लेता हूं। जो इसका डिफरेंशिएशन होगा वो कोई अदर फंक्शन होगा, वो होगा x p and dp by dx की फॉर्म में। बिकॉज यहाँ पे देख सकते हैं x का डिफरेंशिएट होगा उसमें, p का होगा, p भी फंक्शन हो सकता है उसमें, और अगर p का डिफरेंशिएशन नहीं होता है तो वहां पे dp by dx भी तो हो सकता है ना। तो इस टाइप से हमको ये फंक्शन मिलेगा। So this is equation number one and this is equation number two.
अब आपको क्या करना है यहाँ से कि इसका सॉल्यूशन करते हैं। ये जो यहाँ से जो डिफरेंशिएट करने के बाद में हमको एक इक्वेशन मिलती है। कौन सी इक्वेशन है? ये है differential equation. तो इस differential equation का क्या करना है, आपको सॉल्यूशन करना है। अब differential equation सॉल्यूशन के खूब सारे मेथड है, जैसे हम बात करते हैं लीनियर differential equation, बर्नौली है, variable of separation, homogeneous and exact differential equation, exact में कन्वर्ट करके, इस टाइप से बहुत से मेथड होते हैं। वो आप सभी वीडियो हमारे playlist में जाके देख सकते हैं। अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो अभी channel को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं B.Sc के पूरे टॉपिक्स के video with numerical question and PDF जो कि हमारी साइट पे अवेलेबल है। हमारे channel के अबाउट में जाके आप देख सकते हैं। देन हम यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट हमारे टॉपिक के बारे में जो हम पढ़ रहे हैं, उस पर चलते हैं। तो यहाँ से क्या करना है, equation number one, equation number two, इसको यहाँ पे differential equation आ रही है ना, यहाँ पे इस differential equation को आपको सॉल्व करना है आपके जो जनरल मेथड है उनसे। तो differential equation का सॉल्यूशन मैं ऐसा मानता हूं कि उसका सॉल्यूशन आ रहा है मेरे पास capital F X P and C is equal to zero. ये क्या है, सॉल्यूशन है, ऐसा हमने यहाँ पे लेट किया है। अब ये जो सॉल्यूशन है इसमें आपके पास में दो कंडीशन होगी। तो मैं बात कर रहा हूं केस नंबर फर्स्ट की। केस नंबर फर्स्ट में क्या होगा कि केस नंबर फर्स्ट की अगर मैं बात करता हूं कि eliminate the value of P, if we can eliminate the value of P so we can get the solution. तो यहाँ से अगर मैं बात करता हूं कि अगर हम P की वैल्यू को एलिमिनेट कर पाते हैं, यहाँ से P की वैल्यूज फाइंड कर देते हैं और उसको वापस इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे तो हमारा उसका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ से लिखते हैं कि eliminate the value of P if we can find the value of, if we can find the value of P, so that put in equation number 1, put into equation number 1 and that will be the solution of differential equation. वो वहां पे differential equation का सॉल्यूशन होगा अगर आप वहां से P की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं तो। सेकंड केस की अगर मैं यहां से बात करता हूं कि केस नंबर सेकंड क्या होता है, if we can't, if we can't find the value of, find the value या eliminate the value of P, हम वहां से P की वैल्यू नहीं फाइंड कर सकते, so that, so that उसके जो दोनों जो आंसर्स होंगे, जो आंसर्स कैसे, so that the x is equal to function of P and C and, uh, y is equal to also function of psi 2 P and C. तो आपके पास में वहाँ पे दो फ़ंक्शंस होंगे। कैसे होंगे उनके बारे में हम आगे जब क्वेश्चन डिस्कस करेंगे तो उसमें हम देखेंगे। यहाँ पे अगर आपके पास में दो फ़ंक्शन मिल रहे हैं, उन दोनों फ़ंक्शन को ही आपको क्या करना है, आंसर लेट करना पड़ेगा, यही इसका आंसर होगा। अब कैसे होगा वो हम वहाँ पे देखेंगे। इसको मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ कि इसमें तो आप अगर वैल्यू पुट करेंगे, आपके पास में p की कोई वैल्यू आ गई और उस p की वैल्यू को आपको कहाँ पुट करना है, इक्वेशन नंबर वन में, यानी कि क्वेश्चन में आपको पुट करना है। बट यहाँ पे आपके पास में p की कोई वैल्यू ही नहीं आ रही है। इट मीन्स अगर मैं बात करता हूँ कि p की कोई वैल्यू नहीं आ रही है तो आप उसको x के लिए सॉल्व करेंगे, y के लिए सॉल्व करेंगे और वो फ़ंक्शंस जो होंगे आपको p एंड c की फॉर्म में मिलेंगे और वहाँ से हम उसको एलिमिनेट नहीं कर पाते हैं, इसलिए हम ये ऐसा काम करते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ इसका एक एग्जाम्पल के बारे में। हम यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं कि ये क्वेश्चन है क्या, बेसिकली ये मेथड है क्या। तो एग्जाम्पल नंबर वन मैं इसका यहाँ पे ले रहा हूँ, y is equal to two p x minus p square. Okay, अब आप देख सकते हैं इक्वेशन को जो इजीली हम यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं कि इसका अगर आप फैक्टराइजेशन करना चाहें तो फैक्टराइजेशन नहीं होगा, क्योंकि जो सॉल्वेबल फॉर p होता है उसमें हम फैक्टर करते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन मान के इसको। बट यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो है, लेकिन हम यहाँ पे इसका फैक्टराइजेशन नहीं कर सकते, क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं बन रही है ना। तो इस टाइप से हम यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा मेथड है इसका second method solvable for y, वो हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं और इसको इजीली सॉल्व करते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इसका सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो सॉल्यूशन की मैं अगर बात करता हूं तो फर्स्ट मैंने कहा था आपको इसका x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करें तो d y by d x is equal to ये हो जाएगा, यहाँ पे इसका अगर डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो ये हो जाएगा टू पी एक्स का हो गया वन प्लस ये यहाँ पे आ जाएगा two x d p by d x minus यहाँ से क्या आ जाएगा ये two p d p upon d x. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये फ़ंक्शन किसका है यहाँ पे, ये फाइव टू, ये एफ टू हो जाएगा और ये एफ वन हो जाएगा। तो एफ टू फ़ंक्शन किसका मिल रहा है, एक्स का मिल रहा है, पी का मिल रहा है एंड किसका मिल रहा है, dp by D x का मिल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और मैंने यहाँ पे ऊपर भी आपको बताया था कि ये इस टाइप का इसका फ़ंक्शन होगा। ओके, तो इसमें हमारे पास में फ़ंक्शन तो गिवन हो गया। अब हम बात करते हैं यहाँ से इसको आगे सॉल्व करने की। तो ये बेसिकली एक differential equation की फॉर्म में है। अब वो कैसे है वो हम यहाँ पे देखते हैं। हमको इसके differential equation में इसको कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से इसको सॉल्व करना पड़ेगा आगे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे p की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं यहाँ से। तो p जो है उसको हम इस टाइप से सॉल्व कर लेते हैं कि ये हो जाएगा हमारे पास में, इसको मैं जो ये d y by d x है ना, इसको हम यहाँ पे p कहते हैं। ओके, ये चीज आप ध्यान रखें। तो d y by d x जो है इसको हमने यहाँ पे स्मॉल p से डिनोट कर दिया, तो ये हो जाएगा small p two p plus two x d p by d x minus ये हो जाएगा two p d p by d x.
ओके, अब हम यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये हो जाएगा p is equal to two p plus two को मैं कॉमन लेता हूँ तो ये हो जाता है x d p by okay two d p by d x को मैं कॉमन ले लेता हूँ तो ये हो जाएगा two d p by d x को कॉमन लेने पर आ जाएगा x माइनस टू और हम यहाँ से इसको सिंप्लीफिकेशन कर देते हैं इसका तो d p by d x की जो वैल्यू है ना वो हमको यहाँ से मिलेगी कुछ इस टाइप से। ये माइनस हो जाएगा, माइनस पी हो जाएगा, इस तरफ़ आ जाएगा और ये उस तरफ़ जाएगा तो और आपके पास में नीचे आ जाएगा ये टू एक्स माइनस यहाँ से हो जाएगा पी। तो इस टाइप से आप कुछ इसकी वैल्यू फाइंड करते हैं। यहाँ से वापस आप जब इसको सॉल्व करेंगे आगे तो इसको सिंप्लीफिकेशन में आपके पास में ये वैल्यूज आएँगी। तो बेसिकली मैं यहाँ से अगर इसको सॉल्व करता हूँ dx upon dp की फॉर्म में, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो differential equation की जो फॉर्म है वो क्रिएट नहीं हो रही है, इसलिए हम इसको इसका रेसिप्रोकल ले रहे हैं। तो रेसिप्रोकल लेने के बाद में हमारे पास में कुछ इस टाइप के इक्वेशंस आता आ जाती है और यहाँ से हम इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। ओके, तो सॉल्व करने पे हमारे पास में इधर माइनस पी आ जाएगा, यहाँ पे भी माइनस पी हो जाएगा और इसको सॉल्व करने पे हमारे पास में आंसर आ रहा है इसका, ये हो जाएगा two x upon p, okay minus में, और ये हो जाएगा प्लस टू। और इसको जब हम सिंप्लीफिकेशन फॉर्म में लिख लेते हैं तो ये हो जाएगा d x upon d p minus का हो जाएगा plus two x upon p, जब हम इसको इधर लेकर आएँगे इज इक्वल टू हो जाएगा टी। अब आप इसको कंपेयर कर सकते हैं लीनियर differential equation से। लीनियर differential equation का मतलब क्या होता है, d y by d x, इसको यहाँ से हम कंपेयर कर रहे हैं, plus p y, okay d y by d x plus p x, sorry ये हो जाएगा plus d y by d x plus यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में पी एक्स प्लस आ जाएगा इज इक्वल टू हो जाएगा क्यू। ये होता है लीनियर differential equation. अब इस लीनियर differential equation का सॉल्यूशन आपको करना है तो इसका सॉल्यूशन कैसे करते हैं, जब यहाँ पे इस टाइप का फॉर्म होता है तो इसके अगर मैं सॉल्यूशन की बात करता हूँ तो इससे पहले हम एक इंटीग्रल फैक्टर फाइंड करते हैं। इंटीग्रल फैक्टर में हम क्या फाइंड करते हैं, e raise to power p d x यहाँ से फाइंड करते हैं। और उसके बाद में इसका सॉल्यूशन क्या होता है, इसके सॉल्यूशन की अगर मैं बात करूं, अगर ये y में है तो हम यहाँ पे लिखते हैं y integral factor is equal to integration of q integral factor d x plus ये हो जाएगा c। बट आज यहाँ पे y की जगह पे कौन है, p है, y की जगह पे p है, इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसका थोड़ा सा ध्यान रखते हुए इसको सॉल्व करेंगे। तो हम बात करते हैं यहाँ पे इस इक्वेशन के सॉल्यूशन की, तो dx upon d p is equal to two x upon p is equal to two. Okay, तो हम यहाँ से इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। और अब हम यहाँ से इसका सॉल्यूशन की बात करते हैं तो हमारा सॉल्यूशन हो जाएगा इसके लिए बहुत ही इजी है। यहाँ पे हम देखेंगे इंटीग्रल फैक्टर इसके लिए फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा e raise to power p d x. यहाँ पे p कौन है वो आप ध्यान करें कि p जो है वो टू अपॉन पी है यहाँ पे। ओके, तो टू अपॉन पी को हम यहाँ पे p लेट कर रहे हैं तो ये जाएगा टू अपॉन पी का आपको dp के रेस्पेक्ट में करना है, क्योंकि अब ये कौन सी वाली, ये जो differential equation है ये यहाँ पे dy by D x जिसकी जनरल इक्वेशन होती है। बट अगर मैं बात करता हूँ इसके लिए कि ये जो इक्वेशन होती है वो हम यहाँ पे जो यूज कर रहे हैं ना वो बेसिकली इसका रेसिप्रोकल है, dx upon d y का जो फंक्शन होता है ना उसमें है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, y की जगह पे x की जगह पे y आ जाएगा एंड यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, x की जगह पे y आ जाएगा। ओके, y की जगह पे x है तो x की यहाँ पे y आ जाएगा और यहाँ पे आप इसको y के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करते हैं। तो अब क्या करना है, इस इक्वेशन में जहां जहां y है वहां पे आपको p से इसको रिप्लेस करना है। ओके, तो हम यहाँ से इसको p से रिप्लेस कर देते हैं। देन हमारे पास में इसका आंसर आ जाएगा, यहाँ से इंटीग्रल फैक्टर है और इंटीग्रल फैक्टर हम यहाँ से अगर फाइंड करते हैं तो ई रेस टू पावर ये हो जाएगा टू लॉग पी एंड ये हो जाएगा e raise to power log p हो जाएगा यहाँ पे पी स्क्वायर और इस, इसका जो इंटीग्रल फैक्टर है वो पी स्क्वायर हो जाएगा बिकॉज ई से लॉग जो है वो लॉग से ई जो होता है वो कैंसिल हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की। तो सॉल्यूशन जैसा कि अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे सॉल्यूशन में कौन x, तो हम यहाँ पे x लिख लेते हैं। ओके, बिकॉज x जो है वो रिप्लेस नहीं हो रहा है तो x हमने यहाँ पे लिख लिया। इंटीग्रल फैक्टर हम यहाँ पे लिख लेंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। ओके, q यहाँ पे आ जाएगा, इंटीग्रल फैक्टर आ जाएगा, बट यहाँ पे किसके रेस्पेक्ट में हो रहा है इंटीग्रेशन, y के रेस्पेक्ट में, और यहाँ पे p के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो जाएगा और ये इसका हो जाएगा सॉल्यूशन। ओके, अब हम क्या करते हैं, यहाँ से x की वैल्यू हो जाएगी, इंटीग्रल वेक्टर जो है वो p स्क्वायर आप देख सकते हैं यहाँ पे ये इंटीग्रल फैक्टर है, और q की वैल्यू की अगर मैं बात करता हूँ तो वो टू है। Q की वैल्यू आप यहाँ से देख सकते हैं ये टू है और इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे two p square d p plus ये हो जाएगा c। अब आपको इसका इंटीग्रेशन करना है, बहुत ही सिंपल इंटीग्रेशन है, तो हो जाएगा x p square is equal to integration जब हम करते हैं तो two by three p cube plus c हो जाता है। अब क्या करना है, यहाँ से हम अगर यहाँ से p की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं तो ठीक है, हम यहाँ से p को जो है वो एलिमिनेट नहीं कर सकते बिकॉज इधर भी p है इधर भी p है। तो ये जो फंक्शन है वो बेसिकली किस में आ रहा है आपका phi one p and c की फॉर्म में आ रहा है, जैसा कि हमने बात किया था वहां पे कि ये जो है x जो है यहाँ पे मैं इस टाइप से लिख लेता हूँ कि x की जो वैल्यू है आपको इसमें मिलेगी। इट मीन्स ये क्या हो जाएगा टू बाई थ्री और पी स्क्वायर को मैं p लिख लेता हूँ प्लस ये हो जाएगा सी पी स्क्वायर। अब आप इस, इस इक्वेशन को इससे रिलेट करें। ओके, तो ये क्या हो रहा है, जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको ऊपर बताया था कि यहाँ पे जो डिफरेंशियल इक्वेशंस जो है उसमें हमने इसके वर्किंग रूल में पढ़ा था कि ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे second condition, first condition apply नहीं हो रही बिकॉज हम यहाँ के p की जो वैल्यू फाइंड नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे आपके पास में x एक इक्वेशन आएगी जो क्या होगा p1c की फॉर्म में होगी। ओके, और इसी टाइप से आपके पास में y के लिए भी इसको सॉल्व करना है। अब y के लिए सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, इस x की वैल्यू को कहाँ पुट करेंगे क्वेश्चन में। तो हमारा इक्वेशन नंबर वन या क्वेश्चन क्या है, y is equal to two p x minus p square. हम यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर देंगे, that means y two p हो जाएगा और जो है x की वैल्यू वो टू बाई थ्री आप देख सकते हैं p plus c p square minus p square है, और हम यहाँ से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो जब सॉल्व करेंगे हमारे पास में ओके ये जो पी स्क्वायर है ना ये अपॉन में आएगा और यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू होगा। ओके, बिकॉज ये जो है इसके ऊपर अपॉन में आ रहा है, अपॉन में है इसलिए ये इसका जो है वो इन्वर्स हो जाता है यहाँ पे। और यहाँ पे इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास में Four three P square plus ये हो जाएगा C P minus one okay C P minus one आ जाएगा और माइनस ये हो जाएगा यहाँ से पी स्क्वायर और y is equal to जब हम इसको सॉल्व करते हैं यहाँ पे, और यहाँ से ये जो है वो टू यहाँ पे भी इसके साथ में मल्टीप्लाई होगा और ये बेसिकली जो y की वैल्यू है वो आ जाती है, y की वैल्यू इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं यहाँ से, तो p स्क्वायर पी में से अगर ये जो है वो कैंसिल हो रहा है तो इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो p स्क्वायर मैं कॉमन ले रहा हूँ तो फोर माइनस थ्री माइनस ये हो जाएगा वन, एंड देन इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये जाएगा two C P inverse and y is equal to P square four minus three upon three plus ये हो जाएगा two C P inverse and y is equal to हो जाएगा पी स्क्वायर, और यहाँ से अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये आ रहा है one by three P square plus ये हो जाएगा टू सी पी इनवर्स। यहाँ पे आप इसको भी देख सकते हैं कि ये फंक्शन किसका है, पी एंड सी का फंक्शन है, जैसा कि उसमें था। आपको यहाँ पे बताया था कि x एंड y में क्या होंगे, p एंड c के फंक्शन होंगे और ये दोनों क्या होंगे, इक्वेशन के सॉल्यूशन होंगे। तो ये भी इक्वेशन का सॉल्यूशन है, आंसर हो जाएगा इसका, और ये भी इक्वेशन का सॉल्यूशन है जो कि इसका आंसर हो जाएगा। थोड़ा क्वेश्चन लेंथी है बिकॉज इसके जो वर्किंग रूल और मेथड है वो कुछ इस टाइप के हैं। बस हमारा जो न्यू मेथड था, नया मेथड था, वो यहाँ तक ही था कि इक्वेशन को कैसे सॉल्व करना है, और इसके बाद में जो है वो नॉर्मली जो differential equation का कैसे हम सॉल्व करते हैं उसका सॉल्यूशन है। सो आई होप आपको ये जो क्वेश्चन है वो समझ में आया होगा। So thanks for watching this video, keep watching MS Maths and subscribe the channel MS Maths.